सर्दियाँ चल रही हो या फिर बारिश का मौसम हो या फिर कभी आपका कुछ लाइट सा खाने का मन हो, एकदम healthy सूप का बोल मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। Hi everyone, welcome back to Cumin Curry. मैं हूं आप सभी की फूडी होस्ट अमित और आज हम बनाने वाले हैं Mixed vegetable soup की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है। ये सूप बनाने के लिए मैंने आधा कटोरी के जितना बारीक चॉप करके ब्रोकली को लिया है, एक चौथाई कप के जितना फूल गोभी को मैंने कद्दूकस करके लिया है, एक चम्मच के जितना बारीक कटा हुआ लहसुन और एक चम्मच के जितना बारीक कटा हुआ अदरक। इसी के साथ एक से दो हरी मिर्ची जितना भी तीखा आपको पसंद हो, दो चम्मच के जितना स्वीट कॉर्न लिया है, आधा कटोरी के जितना हमने पत्ता गोभी बारीक चॉप करके ली है, आधा कटोरी के ही जितना मशरूम भी चॉप करके लिया है, एक शिमला मिर्च और साथ में एक गाजर को मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है, एक प्याज है और धनिया पत्ते हैं। इन सारी सब्जियों को साफ़ करते वक्त, कट करते वक्त जो भी वेस्टेज बचा है उसको फेंकेंगे नहीं, उसको हम डाल के पानी के साथ उबाल के उसका वेजिटेबल स्टॉक बनाएंगे, जिसमें ब्रोकली और साथ में गोभी की डंठल है, पत्ता गोभी का बाहर वाला हिस्सा है, गाजर के छिलके हैं, अदरक का छिलका है, ये धनिया की डंठल है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इन सारी चीज़ों को डाल के हम पानी के साथ उबाल लेंगे तो वो हमारा घर का बना वेजिटेबल स्टॉक तैयार हो जाएगा। इसमें सिर्फ मैंने लहसुन का छिलका नहीं डाला है, बाकी सारी सब्जियों का वेस्टेज डाला है। लहसुन और प्याज का छिलका नहीं डाला है, बाकी सारी चीज़ें हैं। दो ग्लास के जितना हम पानी डाल देंगे, एक तेज पत्ता और आठ से दस दाने काली मिर्च के। बस इसे उबाल आने देना है और थोड़ा सा रिड्यूस करना है। जैसे दो ग्लास हमने पानी डाला है, ये रिड्यूस होके डेढ़ ग्लास के जितना हो जाना चाहिए। तो ये हमारा घर पे बना बिल्कुल healthy तरीके से वेजिटेबल स्टॉक तैयार हो जाएगा सब्जियों के वेस्टेज से। अगर आप मार्केट में वेजिटेबल स्टॉक लेने जाओगे तो काफ़ी महंगा मिलता है, बट हमें पता ही नहीं होता है कि हम घर पे बची हुई सब्जियों से मतलब सब्जियों के छिलके से किस तरीके से वेजिटेबल स्टॉक तैयार करें। बहुत ही आसान तरीका है। जो भी झाग निकले उसको निकाल दें ताकि हमारा जो वेजिटेबल स्टॉक है एकदम क्लियर बने। ये देखिए इस तरीके से झाग ऊपर आएगा, बस आपको इसको निकाल लेना है और आपका वेजिटेबल स्टॉक दस मिनट के अंदर अंदर तैयार हो जाएगा। अब इसे हम छान लेंगे। मैंने सिर्फ पाँच मिनट के लिए उबाला था हाई फ्लेम पे, तो थोड़ा पानी रिड्यूस हो गया और इस तरीके से जितना भी बची सब्जियों का जो फ्लेवर है और न्यूट्रिएंट्स हैं वो इस तरीके से इसमें आनी, पानी में आ चुके हैं। इसे आप हटा सकते हैं अब। अब हम तैयारी कर लेते हैं सूप बनाने की। तो एक पैन में मैंने एक चम्मच के जितना रिफाइंड ऑयल लिया है। आप बटर भी ले सकते हैं या फिर बटर रिफाइंड ऑयल मिला के भी ले सकते हैं। सबसे पहले हमने गार्लिक को डाल देना है, तो ये कटा हुआ लहसुन हमने डाल दिया। थोड़ा सा सौटे करेंगे।
अदरक, हरी मिर्ची, इसे भी थोड़ा सा सौटे करेंगे। अदरक का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो अदरक और लहसुन अच्छे से डालें, एक एक चम्मच तो डालें ही। और साथ में प्याज। प्याज को हमें लाल नहीं करना है, थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट यानी कि थोड़ा सा बस सॉफ्ट हो जाए इतना पकाना है। अब इसमें हम सब्जियां डाल देंगे, गाजर है, शिमला मिर्च है। आप अपने मनपसंद की कोई भी सब्ज़ी से बना सकते हो सूप। मेरे पास जितनी थी अभी मैंने उन्हीं से बनाया है। ऐसे कोई फ़िक्स रूल नहीं है कि जो सब्जियां मैं डाल रही हूँ आपको भी वही डालना है। आपके घर पे जो भी अवेलेबल हो आप उसके साथ बना सकते हैं। ये सारी सब्जियां आपको हाई फ्लेम पे ही सौटे करनी है, धीमी आंच नहीं रखनी है, क्योंकि इसमें हमने मशरूम वगैरह भी ऐड करना है। तो उससे क्या होता है ना कि वो अगर आप धीमी आंच पे पकाओगे तो वो अपना जो पानी होता है वो रिलीज़ कर देगा, वो हमें नहीं चाहिए। ये हमने कैबेज और साथ में स्वीट कॉर्न ऐड कर दिया। हाई फ्लेम पे ही सौटे करें ताकि इनमें क्रंच बिल्कुल बना रहे। सब्जियों का कलर नहीं चेंज होना चाहिए अगर आप सूप बना रहे हैं तो, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। सब्जियां हमने गलानी नहीं है। यहाँ पे मैंने ब्रोकली डाल दी। ब्रोकली से एक बहुत अच्छा टेक्सचर आता है और जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए तो एक तरीके से वरदान है ब्रोकली, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है इसमें, किसी भी नॉनवेज से भी ज़्यादा दस गुना ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं और ब्रोकली है सीज़न में तो ज़रूर उसको किसी ना किसी तरीके से अपनी डाइट में शामिल करें और इस सूप में बहुत अच्छी लगती है वो। मैंने एक चौथाई टीस्पून के जितना काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर दिया और उसके बाद ये पत्ता गोभी ऐड कर दिया। तो बेसिकली आपको सारी सब्जियां बारी बारी करके ऐड करना है। जो हार्ड सब्जियां हैं वो पहले ऐड करना है, जो सॉफ्ट सब्जियां हैं वो धीरे धीरे बाद वाली स्टेज में ऐड करना है। इसे एक से दो मिनट के लिए हमने सौटे करना है। इसे गलाना नहीं है या फिर ढकना नहीं है, इसे खुले बर्तन में ही आपको पकाना है। अब ये हम ऐड कर देंगे अपना वेजिटेबल स्टॉक जो भी हमने बना के रखा था। अगर आपने वेजिटेबल स्टॉक नहीं बनाना है तो आप सिंपल सादा पानी भी ऐड करके बना सकते हैं, नो इश्यूज़। जब उबाल आने लगे तो मैंने ये आधा चम्मच के जितना, हाफ टेबल स्पून के जितना बटर भी ऐड कर दिया एक अच्छे टेक्सचर के लिए। और यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून के जितना ये कॉर्न स्टार्च लेके रखा है, या फिर अरारोट भी आप ले सकते हैं। उसमें मैंने दो से तीन टेबल स्पून के जितना पानी डाल के पहले उसकी स्लरी बना ली, फिर ऐड करेंगे। आप डायरेक्टली कभी भी कॉर्न स्टार्च पानी में ना ऐड करें उबलते हुए, नहीं तो लम्स बन जाएंगे, फिर आपको उसको फिक्स करने में बहुत दिक्कत होगी और आप कर भी नहीं पाएंगे। तो पहले उसे पानी के साथ अच्छे से घोल लें, तभी ऐड करें। जैसे ही आप कॉर्न स्टार्च वाली स्लरी ऐड करोगे वैसे ही ये जो हमारा सूप है थोड़ा थोड़ा थिक होना शुरू हो जाएगा।
एक चम्मच से ज़्यादा नहीं ऐड करना है, नहीं तो सूप बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, हमें वो नहीं चाहिए। सूप का सूपी टेक्सचर ही होना चाहिए। नमक स्वादानुसार ऐड कर दें और जस्ट तीस सेकेंड के लिए हम और उबालेंगे। ये मैंने आधा टीस्पून के ही जितना या फिर उससे भी थोड़ा सा कम चीनी ऐड की है। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ी सी चीनी ज़रूर ऐड करके देखें, सूप का टेस्ट ही बदल जाता है। तो ऑलमोस्ट हमारा सूप हो चुका है। इससे ज़्यादा हमने नहीं पकाना है, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा और हमें सब्जियों का कलर और क्रंच नहीं हटाना है, वो बरकरार रहना चाहिए आपके सूप में, तभी वो सूप होता है। सबसे लास्ट में धनिया पत्ते। बहुत ही ज़्यादा healthy है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए सब्जियों का कलर बिल्कुल बना हुआ है और क्रंच भी बना हुआ है। बहुत ही ज़्यादा healthy है ये सूप और आपका आराम से 10 से 15 मिनट में घर पे बन जाएगा। तो है ना कितनी इजी सी रेसिपी। आप ये सूप ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको कोई दिक्कत आती है रेसिपी के दौरान, आप अपने डाउट्स हमेशा मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सर्व करने के पहले आपकी चॉइस है, आप थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छी फ्रेशनेस ऐड करता है हमारे सूप में। बाकी कम्प्लीटली ऑप्शनल है, चाहे तो ऐड कर सकते हैं आप। मैंने थोड़ा सा नींबू का रस ऐड किया और ये हमारा सूप बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है सब्जियों का और क्रंच बना हुआ है, तो बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए सूप।
तो दोस्तों, अगर आज की रेसिपी आप सभी को यूज़फुल लगी हो, इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा ताकि फर्दर नोटिफिकेशंस मिस ना हो। मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।